नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the books society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSC 109 के चैप्टर नंबर 14 की चर्चा करेंगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम है संघवाद कनाडा ऑस्ट्रेलिया और भारत। जहां इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हम ये जानेंगे कि संघवाद से हम क्या समझते हैं और संघवाद की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं, यानी कि एक संघीय देश की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं। इसके साथ साथ जो हम उदाहरण लेंगे वो भारत, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा के लेंगे कि यहाँ के संघवाद की क्या-क्या विशेषताएँ हैं। तो हर चैप्टर की तरह इस चैप्टर की एक प्रस्तावना दी गई जिसे पढ़ना जरूरी नहीं है। चैप्टर की स्टार्टिंग यहाँ से होती है कि संघवाद शब्द से हम क्या समझते हैं। तो देखिए, संघवाद जो शब्द है वो इंग्लिश में फेडरेशन बोलते हैं हम इसे, और ये जो फेडरेशन शब्द है ये लतीनी भाषा के फोइडेस से लिया गया है, जिसका मतलब पता क्या है कि विभिन्न राज्य मिलकर एक संधि करेंगे, विभिन्न राज्य मिलकर एक समझौता करेंगे और उसके बाद एक देश का निर्माण करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं बताता हूँ यूएसए। जब अमेरिका का गठन हुआ था तो उस समय तेरह स्टेट्स थे जो एक संधि के तहत आपस में जुड़े और उन्होंने यूएसए का निर्माण किया। एक एग्जाम्पल है भारत का भी आपको मैं बताता हूँ कि जब भारत आज़ाद हुआ और भारत के संविधान का निर्माण हो रहा था तो भारत में बहुत सारी रियासतें थीं और इन रियासतों को भारत में शामिल होने के लिए कहा गया। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में एक प्रस्ताव में ये कहा कि भारत स्वतंत्र इकाइयों, भारत में जितनी भी इकाइयाँ शामिल होंगी वो सभी स्वतंत्र होंगी। और भारत आज के टाइम पे 28 स्टेट्स और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं भारत में, जिनका एक समूह है। तो जहाँ एक संधि या समझौते के तहत एक देश का निर्माण होगा, उसकी विभिन्न इकाइयाँ होंगी और उन इकाइयों को देश से अलग होने का अधिकार नहीं होगा। हम कहेंगे ये एक संघ है। अब बात यह आती है एक संघ की विशेषताएं क्या होती हैं। तो यहाँ से यहाँ तक संघवाद शब्द के अर्थ के बारे में बताया गया है, बिल्कुल सेम टू सेम डिट्टो यही लिखा हुआ है कि संघवाद शब्द जो है फेडरेशन शब्द से लिया गया है, ठीक है, और फेडरेशन शब्द लतीनी भाषा के फोइडेस से लिया गया है, जिसका मतलब क्या होगा, संधि के आधार पर, अनुबंध के आधार पर या समझौते के आधार पर हम राज्यों का गठन करेंगे, राज्यों का निर्माण करेंगे। विभिन्न विचारकों ने इसके लिए अलग-अलग परिभाषाएं दी गई हैं, जैसे कि रॉबर्ट गॉर्नर ने ये कहा है कि संघवाद जो है वो सरकार के आकार और शैली के रूप में परिभाषित किया जाता है, और ये भी देखा जाता है कि ये दोनों एक दूसरे से क्या हों, स्वतंत्र हों। इसी प्रकार से विलियम एस लिविंगस्टन ने भी कहा है कि संघवाद राजनीतिक और संवैधानिक संगठन के रूप में परिभाषित किया है इन्होंने। तो यहाँ से यहाँ तक संघवाद की विभिन्न परिभाषाएं दी गई हैं। अब बात यह आती है कि संघवाद की दो प्रक्रियाएं होती हैं, एक अभिकेंद्र और एक अपकेंद्र। अभिकेंद्र का मतलब है केंद्र की ओर जाने वाला और अपकेंद्र का मतलब है केंद्र से दूर जाने वाला। अब देखिए, केंद्र की ओर जाने वाले का मतलब क्या है? केंद्र की ओर जाने वाले का मतलब जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था यूएसए, जहां स्टेट को ये लगेगा बहुत सारे कि हम सब एकजुट हो जाएं और अपना एक सेंट्रल बनाएं ताकि हम सारे देशों की समस्या दूर हो पाए। तो जहां पर स्टेट खुद सेंट्रल का निर्माण करते हैं वो कौन सा होता है? अभिकेंद्र होता है। लेकिन जहां पर सेंट्रल यानी केंद्र सरकार राज्यों का निर्माण करे, राज्यों से पहल करे और राज्यों को शामिल होने के लिए कहे, वो कौन सा होता है? अपकेंद्र। जैसे कि भारत, भारत ने सभी रियासतों को शामिल करने के लिए समझौते किए। जबकि अमेरिका में क्या हुआ, तेरह स्टेट्स ने मिलकर यूएसए की स्थापना कर दी। तो संघवाद का अभिकेंद्र समझ में आ गया आपको और अपकेंद्र समझ में आ गया। यहाँ से यहाँ तक यही बताएगा आपको कि अभिकेंद्र प्रक्रियाओं में क्या होगा, अभिकेंद्र प्रक्रिया में केंद्र की ओर से जाएगा मामला और अपकेंद्र में केंद्र से दूर जाएगा। यहाँ से यहाँ तक जब आप पढ़ेंगे किताब में तो यही लिखा हुआ है। अब बात ये आती है संघवाद की विशेषताएं क्या हैं। तो देखिए, एक संघीय देश में सबसे पहली बात होगी शक्तियों का बंटवारा। शक्तियों का जो ये बंटवारा होगा, ये बंटवारा होगा जैसे हमारे यहाँ भारत से समझाता हूँ मैं आपको, एक सेंट्रल लेवल पर सरकार है और एक स्टेट लेवल पर सरकार है। तो जो सेंट्रल लेवल की शक्तियाँ हैं, जो पावर है वो अलग है और स्टेट लेवल की जो पावर है वो अलग है। हर देश में ऐसा होगा जो संघीय देश होगा। यानी कि संघीय देशों की पहली विशेषता क्या है कि शक्तियों का विभाजन होगा। राज्य स्तर की सरकारें अपना काम करेंगी और केंद्र स्तर की सरकारें अपना काम करेंगी। ज़्यादातर केंद्र स्तर की सरकारों का काम होगा विदेशी मामले, बैंकिंग सेक्टर, सुरक्षा। जबकि राज्यों की जिम्मेदारी किसकी होगी? वहाँ की जनता की। जनता की जिम्मेदारी राज्य लेगा, उनके कल्याण के लिए काम राज्य करेगा। तो संघवाद की सबसे पहली विशेषता क्या है? शक्तियों का विभाजन। जहाँ राज्य सूची होगी, समवर्ती सूची होगी और एक संघ सूची होगी। संघ सूची में किसकी शक्तियाँ होंगी? केंद्र सरकार की। राज्य सूची में किसकी शक्तियाँ होंगी? राज्य सरकार की। और समवर्ती सूची में दोनों मिलकर काम करेंगी। अब बात यह आती है नागरिकता। एक संघीय देश में लोगों को नागरिकता दी जाती है, लेकिन अलग-अलग देशों का अलग-अलग रूल है। जैसे भारत ने एकल नागरिकता अपनाई है, यानी कि हमारे देश में कोई बंदा कहीं भी रह रहा होगा वो इंडियन कहलाएगा। लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका अपने ने अपने देशों के लोगों को दोहरी नागरिकता दी है, एक जिस स्टेट में वो रह रहे हैं वहाँ की नागरिकता उन्हें है और एक यूएसए की नागरिकता उन्हें है। तो अमेरिका कैसी नागरिकता दे रहा है? दोहरी, और भारत कैसे दे रहा है? इकहरी। फिर भी बात यह आती है कि एक संघीय देश में पहली विशेषता क्या होगी? शक्तियों का बंटवारा होगा अलग-अलग स्तर पर। दूसरा क्या होगा? नागरिकता का प्रावधान होगा जनता के लिए। तीसरा, संविधान सर्वोच्च होगा, संविधान ही देश की नींव होगा, संविधान के द्वारा ही शासन चलाया जाएगा। समय समय पर संविधान में परिवर्तन भी किए जाएंगे। अगली बात क्या होगी? लिखित और कठोर संविधान होगा, यानी कि संविधान होगा, ठीक है, संविधान होगा भी कैसा? रिटर्न होगा। कठोर संविधान का मतलब देखिए क्या है। देखिए, अगर मुझे संविधान में कुछ बदलाव लाने हैं तो उन बदलाव लाने के तरीके क्या हैं? अगर बदलाव लाने के तरीके बहुत ही जटिल हैं तो हम कहेंगे संविधान कठोर है। जैसे भारत का संविधान लचीला और कठोर दोनों हैं, यानी कि कुछ मामलों में तो चेंजेस बड़ी आसानी से हो जाते हैं, बस केवल साधारण बहुमत चाहिए होता है, यानी कि 51% सांसदों की हाँ चाहिए होती है, लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर जैसे मौलिक अधिकारों में संशोधन करना है, तब क्या करना पड़ेगा हमें? अब लोकसभा में भी 51% लोग कम से कम प्रेजेंट हों और उनमें से भी दो तिहाई लोगों की हाँ हो, और उसके बाद आधे राज्य भी, यानी कि अगर 28 राज्य हैं तो कम से कम 15 राज्य भी हाँ कहें, तब जाके चेंज हो पाएगा। यानी कि लोकसभा में भी ऐसा, राज्यसभा में, फिर आधे राज्यों की विधानसभाएं भी। देखिए थोड़े कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो वाइट बोर्ड पे पढ़े जाने चाहिए, लेकिन हमारे पास समय इतना कम है तो सेकंड ईयर की तैयारी ऐसी होगी। थर्ड ईयर में हम शुरू से ही पर क्लास बोर्ड पर पढ़ेंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें कॉन्सेप्चुअल हैं, ऐसे थ्योरी में समझ में नहीं आती हैं। इसके अलावा संघीय देशों में एक विवाद निपटान तंत्र भी होगा, यानी कि न्यायपालिका की स्थापना भी की जाएगी, क्योंकि कई बार कार्यपालिका और विधायिका में टकराव रहते हैं। उन टकराव को दूर करने के लिए कौन काम करेगा? Supreme court. अलग अलग देशों में अलग अलग व्यवस्थाएं हैं, जैसे कनाडा, भारत, यूएसए की बात की जाए तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय है। इसके अलावा संघवाद की अगली विशेषता होगी द्विसदनीय विधायिका। जैसे हमारी संसद में एक लोकसभा और एक राज्यसभा है, ऐसी ब्रिटेन में भी है, ऐसी यूएसए में भी है। संसद के कितने सदन होने चाहिए वहाँ पर? दो। ठीक है भाई। तो द्विसदनीय विधायिका होगी जो संघीय राज्य के बारे में बताएगी, एक सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बताएगी। ठीक है। कुछ देशों में ऐसा है कि एक सदन में चुनाव नहीं होता, दूसरे सदन में चुनाव होता है। जैसे कि भारत में राज्यसभा में जनता भाग नहीं लेती और लोकसभा में जनता भाग लेती है। तो संघवाद से आप क्या समझते हैं ये पता हो गया आपको। संघवाद की विशेषताएं क्या होंगी? शक्तियों का बंटवारा होगा, संविधान की सर्वोच्चता होगी, लिखित और कठोर संविधान होगा, द्विसदनीय विधायिका होगी, सर्वोच्च न्यायपालिका होगी, नागरिकता का प्रावधान किया जाएगा। ये सब एक संघवाद की क्या है, विशेषता हैं। अब यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है कि ऑस्ट्रेलिया में संघवाद बताइए। तो अगर आपको इतना लेक्चर समझ में आ गया ना तो आगे का लेक्चर आपके लिए कुछ भी नहीं है, बहुत ईजी मामला है आगे। तो देखिए कह रहा है 1 जनवरी 1901 को 6 ब्रिटिश उपनिवेशों ने एक साथ मिलकर ऑस्ट्रेलियाई संघ का निर्माण किया। यानी कि ये भी ब्रिटिश उपनिवेश थे, 6 स्टेट थे, इनने मिलकर अपना एक ग्रुप बनाया। अब आप मुझे बताओ, अगर स्टेट मिलकर ग्रुप बनाते हैं तो अभिकेंद्र होता है या अपकेंद्र होता है, ये आप कमेंट में मुझे बताएंगे, क्योंकि मैंने आपको चैप्टर की शुरुआत में बता दिया कि जब स्टेट मिलकर अगर संघ बना रहे हैं तो क्या होगा, और केंद्र खुद स्टेट के पास जा रहा है तो फिर क्या होगा। तो अभी केंद्र या अपकेंद्र, ये वाली आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो बता रहा है कि 1 जनवरी 1901 को 6 ब्रिटिश उपनिवेशों के साथ ऑस्ट्रेलिया संघवाद अस्तित्व में आया। हालांकि ऑस्ट्रेलिया में एक संघ की स्थापना के बारे में 19वीं सदी के बीच में शुरू हो चुकी थी बातचीतें, लेकिन इकोनॉमिक फैक्टर बहुत बड़ा था इस संघवाद की उत्पत्ति में। अब बात यह आती है कि ऑस्ट्रेलिया के संघवाद की विशेषता क्या है। ऑस्ट्रेलिया में हमारे यहाँ की तरह प्रांत को राज्य कहा जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया के संघवाद की पहली विशेषता वही है लिखित और कठोर संविधान, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं कि एक कठोर संविधान से हम क्या समझते हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया का तो बहुत ज़्यादा कठोर संविधान है, इसमें तो चेंज लाना बड़ा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जो संविधान संशोधन होते हैं, संविधान में अमेंडमेंट होते हैं, संविधान में अगर कुछ हमें चेंजेस करने हैं तो उसमें क्या होगा, हम मतदाताओं का समर्थन मिलेंगे, यानी कि जनता से ही पूछेंगे।
और जनता वोट डाले उसमें से आधे से ज़्यादा यानी कि मेजोरिटी हो, और फिर छः राज्य कम से कम हाँ कहें, छः में से चार राज्य कम से कम हाँ कहें, यानी कि पहले तो जनता मेजोरिटी में वोट डाले हाँ हमें चेंज चाहिए भाई, और फिर छः स्टेट में से चार स्टेट समर्थन करें हाँ भाई चेंज होना चाहिए। इसी वजह से आज तक केवल आठ ही संशोधन आए हैं, पास हो पाए हैं, और हमारे देश में सौ से भी ज़्यादा संशोधन पास हो चुके हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान का जो सबसे पहला संघवाद का जो विशेषता है वो क्या है? कठोर और लिखित संविधान। दूसरा पता है क्या है? दूसरा है शक्तियों का बंटवारा। तो शक्तियों का बंटवारा हमने पढ़ा था, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। तो यहाँ पर जो केंद्र सूची है, राष्ट्रमंडल में चालीस विषय हैं, जैसे रक्षा मामले, विदेशी मामले, व्यापार मामले, प्रवासी मुद्दे, व्यापारी मुद्दे, मुद्रा, विवाह, वैवाहिक कारण, ये सब क्या हैं? ये संविधान की धारा इक्यावन में कहे गए हैं और ये कहा गया है कि ये सारे सारे सेंट्रल के पास रहेंगे, बाकी सारे स्टेट लेवल पर रहेंगे। तो बिल्कुल सेम है जैसे हमने पहले समझाया है। द्विसदनीय विधायिका होगी यहाँ पर भी। ऑस्ट्रेलियाई संसद क्राउन और सीनेट प्रतिनिधित्व से मिलकर बनी है। पहले इसमें छिहत्तर थे, अब इसमें एक सौ इक्यावन सदस्य, जैसे हमारे लोकसभा राज्यसभा कहा जाता है वैसे यहाँ पर ही सीनेट कहा जाता है। इसके अलावा विवाद निपटान तंत्र, यानी कि यहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट है। उच्च न्यायालय ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च न्यायालय है और लगभग पिछले सौ सालों से इसने संघवाद को बनाए रखा है। तो ये ऑस्ट्रेलिया के संघवाद की विशेषताएं हैं। ऐसी कनाडा के संघवाद की विशेषता होगी। कनाडा में देखिए थोड़ा सा ना ब्रिटिश आधिपत्य था। कनाडा में रूल और रेगुलेशन में आज भी कहीं ना कहीं ब्रिटिश हस्तक्षेप चलता रहता है। कनाडा का मामला भी यहाँ पर यही है, यहाँ पर भी लिखित और कठोर संविधान होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर संशोधन करने के लिए इन्हें ब्रिटेन की संसद से भी अनुमति लेनी पड़ती थी, हालांकि आगे चलकर इसमें चेंज कर दिया गया है। छह तरीके से यहाँ पर संशोधन होते हैं, माफ़ कीजिएगा पांच तरीके से संशोधन होते हैं। कहाँ पर? कनाडा में। हमारे यहाँ तीन तरीके से होते हैं। कनाडा में भी दो विधायिकाएँ हैं, एक ऊपरी सदन और एक निचला सदन। ऊपरी सदन को सीनेट कहेंगे और निचले सदन को जनसदन कहेंगे। सदस्य संख्या लगातार बदलती गई है, शुरुआत में 71 थे, अब 104 हैं। शक्तियों का बंटवारा यहाँ पर भी किया गया है। किसने स्तर पर? तीन स्तर पर, केंद्र स्तर पर, राज्य स्तर पर, और दोनों मिलकर काम करेंगे समवर्ती पर। तो केंद्र स्तर पर क्या क्या काम होंगे? वही होंगे राष्ट्र सुरक्षा, विदेशी मामले, रोजगार, बीमा, बैंकिंग, डाकघर, मछली पालन, शिपिंग, रेलवे, टेलीफोन, पाइपलाइन, ये सब क्या है? आपराधिक शक्तियों पर कानून कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट। बाकी जो बची है वो स्टेट गवर्नमेंट। विवाद निपटान तंत्र, पहले तो ब्रिटिश जो प्रिवी काउंसिल थी उसी के पास जाता था, आगे चलकर सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई और आज सुप्रीम कोर्ट इसके लिए काम कर रहा है। सरकार के यहाँ पर भी दो स्तर हैं, एक केंद्र स्तर पर और एक राज्य स्तर पर। भारत की बात की जाए तो हम ऑलरेडी ना चैप्टर में समझ चुके हैं, 1947 के बाद भारत आज़ाद हुआ और 26 जनवरी 1950 को भारत ने अपना संविधान लागू किया। संविधान लागू होने के बाद भारत एक गणतंत्र देश बन गया और इसने भी भारत में भी लिखित और कठोर संविधान है। तीन तरीके से भारत में चेंजेस किए जा सकते हैं, पहला साधारण बहुमत से, दूसरा विशेष बहुमत से, तीसरा विशेष बहुमत और राज्यों की आदि विधानसभाओं के द्वारा भी। मुझे नहीं पता आपको ये बातें पता हैं या नहीं पता है, बट ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये इलेवंथ का कॉन्सेप्ट है, ये हमें कम से कम पता होने चाहिए।
शक्तियों का बंटवारा भारत में भी है, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची पर, जिसमें समय समय पर शक्तियाँ बढ़ी और घटी हैं। केंद्र सूची में विदेशी मामले, बैंकिंग सेक्टर, सुरक्षा मामले, ये सब हैं, जबकि राज्य सूची में अपने अपने जो कृषि क्षेत्र है, जन कल्याण क्षेत्र है, ये सब किसमें आ रहे हैं? राज्य सूची के अंतर्गत। समवर्ती सूची में दोनों स्तर पर मिलकर सरकारें काम करेंगी। विवाद निपटान तंत्र में हमारी जो न्यायपालिका है वो तीन स्तर पर है, जिला अदालतें, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय अपील का सर्वोत्तम क्षेत्र है, इसके बाद कहीं अपील नहीं की जा सकती और सुप्रीम कोर्ट ही कार्यपालिका और विधायिका के क्या विवादों को निपटान कर रहा है। दो सदनीय विधायिका, एक लोकसभा और एक राज्यसभा, जहाँ लोकसभा के जो प्रतिनिधि हैं वो जनता द्वारा चुने जा रहे हैं और राज्यसभा के जो प्रतिनिधि हैं वो गुप्त मतदान से चुने जाते हैं। राज्यसभा में बारह बंदों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। दोहरी सरकार है केंद्र स्तर पर और राज्य स्तर पर, और राष्ट्रपति देश का मुखिया है, वो भारत का पहला नागरिक है। भारत में जो नागरिकता दी गई है वो एकल नागरिकता दी गई है, जबकि अमेरिका और स्विट्जरलैंड में दोहरी नागरिकता दी गई है। तो भारत के भारत के संघवाद की विशेषता क्या है, ऑस्ट्रेलिया के संघवाद की विशेषता क्या है, कनाडा के संघवाद की विशेषता क्या है, ये हमने पढ़ ली है और इन तीनों का ही लास्ट में चैप्टर में तुलनात्मक अध्ययन किया गया है, जहाँ पर यह बताया गया है क्या संघवाद की स्थापना के बाद यहाँ पर हमेशा लोकतंत्र रह पाया या नहीं। तो ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने सौ वर्षों में कई बार संघर्ष देखा है, कई बार सेंट्रल और स्टेट लेवल पर लड़ाई झगड़े और संघर्ष जैसी स्थिति बनी है, लेकिन फिर भी यहाँ पर सेंट्रलाइजेशन रहा है, केंद्रीकरण की प्रवृत्ति रही है। बड़े पैमाने पर राजनीतिक दलों ने निर्णय और सुप्रीम कोर्ट जैसी की जो संवैधानिक व्याख्या है, युद्ध और आपातकालीन जो स्थितियाँ हैं, इन सब प्रवृत्तियों में समय समय पर अपना योगदान दिया है। यहाँ पर जो राजनीतिक दल रहे हैं प्रमुख, वो लेबर पार्टी रही है, ठीक है, और इसने संघवाद को रूढ़िवादी माना, यानी कि बहुत मजबूत और पुरानी सोच के आधार पर, परंपराओं के आधार पर चलाया है। समय समय पर सरकारें बदली हैं, कभी एकात्मक सरकार रही हैं तो कई बहुसंख्यात्मक सरकार रही हैं, यानी कि मेजोरिटी की सरकारें रही हैं। तो ये मामला सारा ऑस्ट्रेलिया का रहा है। प्रमुख पार्टी यहाँ पर लेबर पार्टी है। कनाडा की बात की जाए तो कनाडा में भी ऐसा ही है। कनाडा के संघवाद में डेढ़ सौ सालों से काम चल रहा है, यानी कि डेढ़ सौ सालों से ये अस्तित्व में है, जहाँ पर औपनिवेशिक शास्त्रीय और परस्पर निर्भर संघवाद है, यानी कि ये ब्रिटिश पर टोटली निर्भर है आज भी। कनाडा के संघीय मानचित्र को फिर से तैयार किया जा रहा है और इसमें नई नई चीज़ें जोड़ी जा रही हैं। स्वतंत्रता और एकता को बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। कनाडा के पहले जो प्रधानमंत्री थे जॉन मैकडोनाल्ड ने आरक्षण और अस्वीकृति की शक्ति का उपयोग किया। इन्होंने संघीय सरकार को मजबूत भी किया है और परस्पर निर्भरता के सिद्धांत को इन्होंने फॉलो किया है।
यहाँ पर भी सर्वोच्च न्यायालय की भूमिका, राजनीतिक दलों के कामकाज, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय नेतृत्व के बारे में बात की गई, जिसकी बात हमने पहले से ही कर ली है। कुछ यहाँ पर नाम है, याद कर सकते हैं आप तो अच्छी बात है, नहीं तो नेता लिखकर आप छोड़ सकते हैं। भारत की बात की जाए तो भारत की अगर बात की जाए तो आज़ादी के बाद लगातार एक दल का शासन रहा कांग्रेस का। समय बीता 1990 के दशक की जो राजनीति रही वो गठबंधनों के दौर की रही, यानी कि 1947 या फिर पहले आम चुनाव 1952 में हुए थे भारत में, तो 1952 से लेकर 1977 तक एक तरफा सरकार रही। 1977 में पहली बार कांग्रेस सरकार गिरी, फिर 80 से लेकर 90 तक लगभग फिर से कांग्रेस की सरकार रही और 90 से लेकर 2000 के बीच में गठबंधनों का युग हुआ। लेकिन 2014 के बाद फिर से बहुमत की सरकार हमारे यहाँ आई है। इसके अलावा समय समय पर राज्य और केंद्रों के बीच में हमारे यहाँ भी संघर्ष रहे हैं और सर्वोच्च न्यायालय न्यायपालिका ने समय समय पर क्या दिया है, इसमें योगदान दिया है इन संघर्षों को ख़त्म करने के। हालांकि भारत में सबसे ज़्यादा जो बातें उठती रही हैं कि ये कहा जाता है कि भारत में संघवाद सही से नहीं है, भारत में सेंट्रलाइजेशन ज़्यादा है, केंद्र सरकार को ज़्यादा शक्तियाँ दी गई हैं। वो भारत की आज़ादी की वजह से ऐसा है क्योंकि भारत को स्वतंत्रता के साथ साथ बंटवारा भी मिला था, ऐसे में राष्ट्रीय एकता अखंडता को बनाए रखने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर देनी जरूरी थी। तो चैप्टर की समरी में सिर्फ इतना ही है। आगे मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सब्जेक्ट कोड की वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।